Hello everyone, welcome to Vishnu Economics School. I am Kajol and in this video we are going to discuss Minor's Agreement. तो इस वीडियो में हम fourth condition of Minor's Agreement discuss करेंगे। So let's get started. तो फोर्थ कंडीशन कहती है कि the rule of estoppel doesn't apply to minor. अब यहाँ पर रूल ऑफ estoppel जो है वो माइनर पर अप्लाई नहीं होता। अब ये रूल ऑफ estoppel क्या है, तो इसकी डेफिनेशन जो आप बुक में देखेंगे वो कुछ ऐसे है कि where one person has by his declaration, act or omission intentionally caused or permitted another person to believe a thing to be true, and upon such belief neither he nor his representative shall be allowed in any suit or proceedings between himself and such a person or his representative to deny the truth of that thing. I know समझने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इतनी कहानी को हम इजीली कैसे समझेंगे? तो मान लेते हैं यहाँ पर एक पर्सन है जो किसी दूसरे पर्सन को कुछ ऐसा बिलीव करवाता है कि ये एक पर्टिकुलर थिंग है जो कि ट्रू है। मतलब वो उसको कहता है कि हम, हमें आसमान में जो तारे दिख रहे हैं उनमें से एक हम खरीद सकते हैं, तो अब क्या तुम उसे लेना चाहोगे? और यहाँ पर ये पर्सन कहता है कि हाँ मैं लेना चाहूँगा। तो यहाँ पे उसने बोला कि इस आसमान में जो तारा दिख रहा है तुम इसको बाय कर लो, और ये पर्सन बोलता है कि अच्छा अगर हम ऐसा कर सकते हैं तो मैं उसे बाय कर लूँगा। तो अब यहाँ पर सब पर्सन ने क्या किया, उसने कोई ऐसी चीज़ जो कि ट्रू नहीं है उसको उसने ऐसे रिप्रेजेंट किया कि इस पर्सन ने इसको ट्रू मान लिया, और इसको ट्रू मानने के बाद वो एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो गया कि वो इस तारे को ख़रीदने के बदले में उसको टेन करोड़ रुपीस जो है वो देगा। कि उसने आसमान में एक तारा दिख रहा था, इस पर्सन ने इसको ये तारा टेन करोड़ रुपीस में जो है वो सेल कर दिया। तो अब इस केस में क्या हुआ कि इस पर्सन ने कुछ मिसरिप्रेजेंट किया और इस पर्सन ने उसको बिलीव कर लिया और उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट में जो है वो एंटर हो गया। अब इस केस में इस पर्सन को उसने जो फैक्ट जो है वो रिप्रेजेंट किया था कि एक तारा खरीद सकते हैं, अब इस पर्सन को ये फैक्ट जो है ये ट्रू बताना पड़ेगा, उसको ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये जो फैक्ट है ये ट्रू है। और अगर ये जो पर्सन है वो इसके ऊपर कोई केस फाइल करता है कि इसने मुझसे टेन करोड़ रुपीज़ ले लिए इस फैक्ट के अगेंस्ट कि वो तारा अब मेरा हो गया, तो इस केस में ये जो पर्सन है वो इस पर्सन पे केस फाइल कर सकता है और यहाँ पर ये पर्सन जो है वो इस फैक्ट को डिनाई नहीं कर सकता कि उसने ये रिप्रेजेंट किया था और अब इस पर्सन को ऐसा प्रूव करना पड़ेगा। तो इसी को हम रूल ऑफ estoppel कहते हैं कि यहाँ पर ये जो पर्सन है ये यहाँ पर लायबल होगा इस फैक्ट के लिए जो इसने बताया इस पर्सन को कि ये जो फैक्ट है ये ट्रू है और इस पर्सन ने बिलीव कर लिया था, इसीलिए उसने ये कॉन्ट्रैक्ट किया।
अब ये जो पर्सन है इसको जो भी बेनिफिट इसने इस पर्सन से गेन किया था टेन करोड़ रुपीस जो हैं वो इसको वापस करने पड़ेंगे। तो यही है रूल ऑफ estoppel. तो अब ये कंडीशन क्या थी कि the rule of estoppel doesn't apply to minor. अब ये जो रूल ऑफ estoppel है वो इस पर्सन पे तो अप्लाई हो गया, लेकिन अगर ये पर्सन कोई माइनर होता तो ये जो रूल ऑफ estoppel है वो इस माइनर पे अप्लाई नहीं होता। लेकिन estoppel की बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, यहाँ से कंडीशन स्टार्ट होती। हमने ये फैक्ट माना था कि लॉ जो है वो माइनर के गार्डियन की तरह एक्ट करता है, वो उसके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, लॉ जो है वो माइनर के राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन फिर भी बट कोर्ट में direct the minor to restore that thing to the other party. अब यहाँ पर जो कोर्ट है वो ऐसा बोल सकता है उस माइनर को कि उसने जो भी मिसरिप्रेजेंटेशन से कोई भी अगर कुछ गेन लिया है दूसरी पार्टी से तो वो उसको रिस्टोर करे, मतलब वो उसके पैसे या फिर जिस भी चीज़ के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट हुआ था जो माइनर ने कुछ मिसरिप्रेजेंट करके लिया था वो उसको रिस्टोर करे। तो यहाँ पर एक केस लॉ है Khan Gul vs Lakha Singh. तो इस केस में क्या हुआ था कि एक माइनर ने अपने आप को ऐसा मिसरिप्रेजेंट किया कि वो मेजर है और उसने अपना एक प्लॉट सेल कर दिया सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के लिए, और बाद में उसने वो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ लेने के बाद वो प्लॉट जो है वो दूसरी पार्टी को नहीं दिया। तो इसीलिए फिर दूसरी पार्टी ने ये केस फाइल किया कि उस माइनर ने अपने आप को मिसरिप्रेजेंट किया कि वो एक मेजर है और उसने फिर वो प्लॉट जो है वो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के लिए सेल कर दिया था और उसने सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ लेने के बाद वो प्लॉट जो है वो उस सेकंड पार्टी को नहीं दिया। तो यहाँ पर कोर्ट ने बोला कि वो जो माइनर है वो उस सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ को उस सेकंड पार्टी को वापस कर दे, या तो वो उसे प्लॉट दे दे या फिर वो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ जो हैं वो उसको रिटर्न कर दे। तो यहाँ पर कोर्ट ने उसको ऐसा बोला कि वो माइनर जो है जिसने मिसरिप्रेजेंट किया था वो रिस्टोर कर दे that thing to the other party, या तो वो उसे प्लॉट वापस कर दे या तो वो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो रिस्टोर कर दे। तो अब ये कंडीशन क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसमें हमने पढ़ा था on the equitable consideration minor has no privilege to cheat man. अब यहाँ पर कोर्ट जो है माना कि वो माइनर का गार्डियन की तरह एक्ट करता है और उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन कोर्ट भी जो है वो माइनर को ये अलाउ नहीं कर सकता कि वो किसी इंसान के ऊपर चीट करे। इसीलिए इक्विटेबल कंसिडरेशन में जिसमें हमने पढ़ा था कि अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो इनवैलिड हो जाता है तो उस केस में जो भी दोनों पार्टीज ने अभी तक स्पेंड किया है उस कॉन्ट्रैक्ट में वो जो है वो रिस्टोर हो जाना चाहिए। मतलब किसी भी पार्टी को किसी दूसरी पार्टी के एक्सपेंस पर कोई बेनिफिट नहीं होना चाहिए। तो इसमें हमने देखा था कि यहाँ पर तो एक पार्टी को बेनिफिट हो रहा था दूसरी पार्टी के एक्सपेंस पर, तो ये जो इक्विटेबल कंसिडरेशन है इसको अलाउ नहीं कर रहा था, इसीलिए वहाँ पर कोर्ट ने ऐसा बोला कि वो जो माइनर है वो दूसरी पार्टी के जो उसने कोई भी चीज़ ली है वो उसको रिस्टोर कर दे। लेकिन आपको याद होगा इसमें भी हमने माहौरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष के केस में हमने देखा था कि वहाँ पर भी माइनर के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, लेकिन वहाँ पर कोर्ट ने ऐसा बोला कि वो माइनर जो है वो कोई भी अमाउंट जो है वो वापस नहीं करेगा महोरी बीबी को। क्यों? क्योंकि उस केस में धर्मोदत्त और केदारनाथ को पता था at the time of entering the contract, contract में एंटर होते टाइम कि धर्मोदास घोष जो हैं वो एक माइनर हैं, फिर भी वो उस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए। लेकिन इस केस में Khan Gul vs Lakha Singh के केस में यहाँ पर जो माइनर थे उन्होंने ऐसा मिसरिप्रेजेंट किया कि वो मेजर हैं, और यहाँ पर माहौरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष वाला रूल एप्लीकेबल नहीं होता। यहाँ पर कोर्ट उस माइनर को ऐसा बोल सकता है कि वो दूसरी पार्टी से जो उसने लिया है वो उसको रिस्टोर कर दे। But once the identity of the property or money has been lost because it has been spent wastefully, it is no longer possible to invoke the aid of the equitable doctrine of restitution. अब इस केस में अगर ऐसा होता है कि मान लेते हैं माइनर ने ये जो 17,000 रुपीज़ थे उसने ये 17,000 रुपीज़ जो हैं वो वेस्टफुली स्पेंड कर दिए, मतलब कोई भी वेस्टफुल चीज़ लेने के लिए उसने ये 17,000 रुपीज़ जो हैं वो स्पेंड कर दिए, तो उस केस में फिर यहाँ पर हम माइनर को जो है वो लायबल नहीं मानेंगे। वहाँ पर ये जो इक्विटेबल डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन है उसको हम इन्वोक नहीं कर सकते, वहाँ पर ये इक्विटेबल कंसिडरेशन का लॉ अप्लाई नहीं होता कि यहाँ पर एक पार्टी को अनड्यू एडवांटेज हो रहा है दूसरी पार्टी के एक्सपेंस पर। तो अगर ऐसा होता है कि वो मनी जो है वो लॉस्ट हो जाती है, वेस्टफुली स्पेंट हो जाती है, तो फिर हम माइनर को फोर्स नहीं करेंगे कि वो वापस करे जो भी उसने बेनिफिट्स लिए हैं वो। तो रेस्टोरेशन जो है वो कब अप्लाई होगा? सिर्फ तभी, restoration is allowed only when a minor commits fraud by misrepresenting his age, because section 65 prohibits restoration in case which are known to be void. अब इस केस में ये महोरी बीबी वाले केस को भी कोट कर रहा है कि उस केस में हमने देखा था कि ब्रह्मोदत्त और केदारनाथ को पता था कि धर्मोदास घोष जो हैं वो अभी माइनर हैं, फिर भी वो इस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए, तो उस केस में वो रिस्टोर नहीं कर सकता क्योंकि वहाँ पर वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वॉइड था। लेकिन इस केस में Khan Gul vs Lakha Singh के केस में यहाँ पर माइनर ने मिस रिप्रेजेंट किया था, इसीलिए यहाँ पर उस माइनर को जो है वो 17,000 रुपीज़ जो हैं वो वापस करने पड़ेंगे। तो सिर्फ इसी केस में रेस्टोरेशन जो है वो अलाउड होगा। तो एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि हमने क्या कंडीशंस डिस्कस किए।
पहले तो हमने देखा कि माइनर के ऊपर रूल ऑफ estoppel जो है वो अप्लाई नहीं होता, मतलब अगर वो कुछ भी मिसरिप्रेजेंट करके कोई अमाउंट लेता है या किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता है तो वो फिर भी अपनी इनोसेंस को प्रूव कर सकता है कि वो एक माइनर है और वो अब उस कॉन्ट्रैक्ट को जो है वो इनवैलिड मानना चाहता है, उस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करना चाहता है। तो अब इस केस में कोर्ट उस माइनर को ऐसा बोल सकता है कि वो दूसरी पार्टी के राइट्स जो हैं वो उनको रिस्टोर कर दे और कोई भी अनड्यू एडवांटेज ना ले, क्योंकि कोर्ट भी माइनर को ये अलाउ नहीं करता, ये प्रिविलेज नहीं देता कि वो किसी मैन पर चीट करे या किसी दूसरी पार्टी पर चीट करे, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो वो इक्विटेबल कंसिडरेशन या फिर इक्विटेबल डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन के अगेंस्ट होगा। और लास्ट हमने डिस्कस किया कि अगर ऐसा होता है कि वो माइनर जो है, जो उसने मनी ली है, वो अगर उसे वेस्टफुली स्पेंड कर चुका होगा तो उस केस में हम माइनर को ऐसा नहीं बोलेंगे कि वो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ जो है उसको रिस्टोर करे दूसरी पार्टी को जिससे उसने मिसरिप्रेजेंट करके वो अमाउंट लिया है। रेस्टोरेशन सिर्फ तभी अलाउड होगा जब दूसरी पार्टी को नहीं पता होगा कि वो जिसके साथ उसने कॉन्ट्रैक्ट किया है वो एक माइनर था। लेकिन अगर दूसरी पार्टी को ऐसा पता है कि वो माइनर है और फिर भी वो उस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता है तो फिर हम उसमें माइनर को जो है वो लायबल नहीं मान सकते। तो अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम फिफ्थ कंडीशन डिस्कस करेंगे under Minor's Agreement. So that's it for this video. Thank you.